खेत में फसल से अच्छा उत्पादन लेने के लिए मिट्टी की पीएच लगभग सात होनी चाहिए और ये सामान्यतः साढ़े छः से साढ़े सात होती है पीएच, तो फसल उत्पादन बहुत अच्छा होता है। और जैसे जैसे पीएच कम होती जाती है, मृदा अम्लीय हो जाती है और अम्ल की मात्रा बढ़ती जाती है, फसल उत्पादन में कमी आने लगती है। इसी प्रकार से जब पीएच साढ़े सात से ज़्यादा होने लगती है, आठ, साढ़े आठ हो जाती है, तो फसल उत्पादन काफ़ी कम हो जाता है। तो अम्लीय मिट्टी को सुधारने के लिए हम चूने का प्रयोग करते हैं ताकि उसकी जो पीएच है वो उदासीन पीएच हो जाए, सात के आसपास आ जाए। अगर पीएच छः से ऊपर हो जाए, साढ़े छः हो जाए, तो फिर हमारा उत्पादन अच्छा मिलने लगता है। और इन अम्लीय मृदाओं को सुधारने के लिए हम सामान्यतः चूने का प्रयोग करते हैं। लेकिन चूने का प्रयोग अगर हम ज़्यादा कर दें या चूने की आवश्यकता नहीं है हम उसका प्रयोग कर दें, या पीएच पहले से ही साढ़े सात है या सात दशमलव आठ है या आठ हम चूने का प्रयोग कर दें और बिना सोचे समझे हम चूना डाल दें, lime का प्रयोग करें, तो इसका फिर दुष्प्रभाव फसल पे आने लगता है। आज मैं इसी बात पे चर्चा करूंगा कि अगर हम चूने का प्रयोग ज़्यादा करते हैं तो फसल में किन-किन पोषक तत्वों की कमी होने लगती है और ये हमको पता ही नहीं चल पाता कि ये समस्या चूने के प्रयोग के कारण हो रही है। तो चूने का प्रयोग जो आप कर रहे हैं, lime जिसको हम कह रहे हैं, उसका प्रयोग बहुत सोच समझ के करना चाहिए और अम्लीय मृदाओं को सुधारने के लिए करना चाहिए ताकि उसकी पीएच साढ़े छह और सात के आसपास आ जाए और इतनी ही मात्रा प्रयोग करें, बहुत ज्यादा मात्रा प्रयोग ना करें। अगर अम्लता नहीं है, मिट्टी की पीएच अम्लीय नहीं है, सात से ज्यादा है, तो हमें चूने का प्रयोग फिर वहां नहीं करना चाहिए। तो अब बात करते हैं कि इस चूने से क्या-क्या समस्याएं आती हैं। देखिए, जो चूना प्रयोग किया जा रहा है वो चूने में जो मुख्य तत्व है कैल्शियम। तो कैल्शियम जो है, चूने से कैल्शियम आयन के रूप में निकलता है और ये जो अम्लता होती है मृदा में, जो एसिड्स हैं उनको न्यूट्रलाइज करता है। अब मान लीजिए आप बहुत ज्यादा कैल्शियम, ये lime ज्यादा प्रयोग कर रहे हैं, तो मिट्टी के अंदर कैल्शियम की मात्रा बहुत बढ़ती जाएगी। कैल्शियम एक आवश्यक पोषक तत्व है और बहुत जरूरी तत्व है मिट्टी के लिए भी, पौधों के लिए भी। मिट्टी का भुरभुरापन बना के रखता है, सूक्ष्म पोषक तत्व जो सूक्ष्म जीव हैं उनकी सक्रियता को बढ़ा के रखता है। बहुत सारे काम ये मिट्टी में करता है। जो कैटायन एक्सचेंज कैपेसिटी है, धनायन विनिमय क्षमता, उसको बहुत हद तक प्रभावित करता है। चून, ये कैल्शियम का मिट्टी में होना बहुत जरूरी है, लेकिन समस्या तब आती है जब इसकी बहुत अधिकता हो जाती है। और अधिकता क्यों हो रही है? क्योंकि हम चूने का प्रयोग बहुत ज्यादा कर रहे हैं। अब ये चूना बहुत ज्यादा हो गया, अब ज्यादा चूना होने से क्या होगा, जो मिट्टी की पीएच है वो बहुत ज्यादा हो जाएगी। एक सामान्य बात है कि ये पीएच को ज्यादा बढ़ाएगा। अब पीएच साढ़े सात से ऊपर हो जाएगी, आठ के आसपास आ जाएगी। आपने अगर बहुत ज्यादा चूना डाल दिया है और जरूरत नहीं है तो भी डाल दिया है, उदासीन पीएच है, पीएच सात है, सात दशमलव दो है, तो भी चूना डाल दिया आपने, तो पीएच क्या हो जाएगी, बहुत ज्यादा हो जाएगी। अब जैसे ही पीएच ज्यादा होगी तो मिट्टी के अंदर जो जिंक है, जो आयरन है, एफई है, जो कॉपर है, मैग्नीज है, ये क्या होंगे, इनकी सॉल्युबिलिटी कम हो जाएगी, इनकी घुलनशीलता कम हो जाएगी, कम घुलनशील होंगे। मिट्टी में तो रहेंगे, ऐसा नहीं है मिट्टी में नहीं रहेंगे, मिट्टी में रहेंगे, लेकिन इनकी घुलनशीलता कम हो जाएगी, इनसॉल्युबल कंपाउंड्स बना लेंगे, ऑक्साइड्स बना लेंगे, हाइड्रोक्साइड्स बना लेंगे और ये पानी में नहीं घुल पाएंगे। जब ये पानी में नहीं घुल पाएंगे तो जड़ें इनका अवशोषण नहीं कर पाएंगी। जड़ें उन्हीं पोषक तत्वों का ग्रहण करती हैं जो पानी में घुलनशील होते हैं। अब पीएच ज्यादा होते ही आपने lime डाल दिया, पीएच ज्यादा हो गई कैल्शियम की वजह से, और इसकी वजह से क्या होगा, ये इनसॉल्युबल कंपाउंड अघुलनशील रूप में बदल जाएंगे और जड़ें इसका अवशोषण नहीं करेंगी और फसल में इनकी कमी आने लगेगी। तो अब ये कमी हम नहीं पकड़ पाएंगे क्योंकि कई न्यूट्रिएंट्स की कमी एक साथ आने लगेगी, पौधा छोटा रह जाएगा, क्लोरोफिल कम बनेगा, हरापन नहीं रहेगा, टिलरिंग भी बहुत अच्छी नहीं होगी, जो उसमें बालियां निकल रही हैं बहुत अच्छी नहीं बनेंगी, छोटी रह जाएंगी, दाने भी छोटे रह जाएंगे। फिर हमको लगेगा ये पता नहीं कौन सी समस्या ऐसी आ गई है, कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाएगी उसके अंदर। और ये प्रभाव किसका आ रहा है, ज्यादा कैल्शियम होने की वजह से आ रहा है, जो हमने ज्यादा lime डाल दिया है। तो पहली समस्या तो ये जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है, मेटल माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, सूक्ष्म पोषक तत्व, इनकी सबसे ज्यादा कमी आएगी। दूसरा क्या है कि जब कैल्शियम होता है तो जब रूट के, जब जड़ के अंदर जाते हैं तो ये आपस में कंपटीशन करते हैं जड़ के अंदर जाने के लिए। जड़ में जो सेल वॉल होती है, फिर एक स्ट्रक्चर होता है, फिर प्लाज्मा लेमा होती है, उसके अंदर जाते हैं, जड़ के अंदर जाते हैं, तो ये आपस में कंपटीशन करते हैं पानी में घुल करके कि पहले कौन जाएगा, कौन अंदर जाएगा। तब समझिए कि देखिए पानी के अंदर कैल्शियम भी है, मैग्नीशियम भी है और कैल्शियम भी है, बहुत सारे तत्व हैं। अभी मैं इन्हीं की बात करता हूं। ये तत्व हैं और ये कैटायन है जिनके अंदर धनात्मक हैं, जो पॉजिटिव चार्ज इनमें है। अब इसमें क्या हुआ कि ये रूट के अंदर जा रहे हैं। अब हमने चूंकि lime ज्यादा डाल दिया, कैल्शियम बहुत ज्यादा हो गया। अब जब कैल्शियम ज्यादा हो गया तो सीधी सी बात है कैल्शियम ज्यादा जाएगा जड़ों के अंदर और पोटेशियम और मैग्नीशियम नहीं जा पाएंगे, उतने नहीं जा पाएंगे जितने पहले जा रहे थे। तो ज्यादा कैल्शियम पानी में होने की वजह से कैल्शियम खुद तो जाता है लेकिन दूसरों को रोक देता है जो उसके जैसे नेचर के होते हैं, जो मतलब कैटायन है। तो पोटेशियम और मैग्नीशियम की क्या होने लगेगी, आ, कमी होने लगेगी, पोटेशियम एंड मैग्नीशियम। तो ये कमी पौधों के अंदर आएगी। तो ये किसके कारण से हुआ, ज्यादा चूना डालने की वजह से हुआ, क्योंकि उससे कैल्शियम ज्यादा हो गया। तो ये हमने देखा कि कुछ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की कमी होने लगी और कुछ जो मेजर न्यूट्रिएंट्स हैं, ये मेजर न्यूट्रिएंट्स है, पोटेशियम मेजर है, मैग्नीशियम भी मेजर न्यूट्रिएंट है, इसकी भी कमी होने लगी। तो बहुत सारे तत्वों की पौधे के अंदर कमी आ जाएगी। अब इनको पूरा करना बड़ा मुश्किल काम हो जाएगा क्योंकि वास्तविक समस्या मिट्टी के अंदर से हो रही है, जड़ें उन तत्वों को ले ही नहीं पा रही हैं। या तो वो तत्व अघुलनशील हो गए हैं, पानी में घुल नहीं पा रहे हैं, या पोटेशियम मैग्नीशियम जड़ों के अंदर एंटर नहीं कर पा रहे हैं, एब्जॉर्ब नहीं कर हो पा रहे हैं, क्योंकि कैल्शियम की अधिकता हो रही है, कैल्शियम उनको जाने नहीं दे रहा है अंदर। तो इसलिए ये बहुत सारे तत्वों की कमी हो जाती है। इसलिए चूने का जब भी आप प्रयोग करें, अम्लीय मृदा में करें, उसकी अम्लता को सुधारने के लिए करें और जितनी जरूरत हो उतना ही डालें।
अगर आपकी मृदा उदासीन है, पीएच उसकी ठीक ठाक है, तो चूने का प्रयोग करना खतरनाक हो सकता है। तो ये मैंने आपको बताया कि ये ज्यादा समस्याएं हो रही है कैल्शियम की अधिकता से। कोई भी पोषक तत्व, चाहे नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, पोटेशियम है, अगर अधिकता में होगा तो टॉक्सिसिटी करेगा, एंटागोनिस्टिक इफेक्ट रखेगा दूसरे न्यूट्रिएंट पे। एंटागोनिस्टिक इफेक्ट वो इफेक्ट होता है जो एक तत्व दूसरे तत्व को अवशोषण नहीं होने देता, उसकी कमी कर देता है। टॉक्सिसिटी हो सकती है, मतलब उसकी अधिकता के कारण उसमें पौधों में वो विष का काम करने लगता है। चाहे कोई भी आप न्यूट्रिएंट डालते हैं, अगर वो अधिकता में डाल देंगे तो निश्चित रूप से दूसरे न्यूट्रिएंट्स की कमी होने लगती है और उस तत्व की अधिकता विषाक्तता होने लगती है, विष का काम करने लगता है। तो इसी तरह से lime जब हम प्रयोग कर रहे हैं तो lime की वजह से कैल्शियम आ रहा है। अब कैल्शियम जो क्या करता है, या मुख्य रूप से दूसरे तत्वों के अवशोषण को कम कर देता है। तो जैसे मैंने आपको बताया, ये वाले तत्व हैं, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स भी हैं और पोटेशियम मैग्नीशियम भी है। तो अपने खेत में आप जब भी आप चूने का प्रयोग करें, देख लीजिए कि वो आ, मिट्टी अम्लीय है या नहीं है। अगर नहीं है तो आपको चूने का प्रयोग नहीं करना है, नुकसान हो सकता है। और अगर मिट्टी अम्लीय है तभी आप चूने का प्रयोग करें। आशा है मेरी बात आपकी समझ में आई होगी। मैं डॉक्टर Amit Bhatnagar, पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय में सस्य विज्ञान विभाग में प्रोफेसर के पद पर कार्यरत हूँ और इस चैनल के माध्यम से मेरा प्रयास है किसानों तक सही जानकारी पहुंचे ताकि उसका लाभ अपनी खेती में ले सकें। इसके लिए इस चैनल पर मैंने प्लेलिस्ट बनाई है कृषि किसान, आप उसको जरूर देखें और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।